हम कहाँ हैं, कौन सा चैप्टर कर रहे हैं हम? हमने क्या किया, हमने मौर्य कंप्लीट कर लिया, मौर्योत्तर कर लिया, अब हम किस पे हैं? गुप्त काल पे। या गुड मॉर्निंग। गुप्त काल हमने बार बार वही बातें की हैं। सबसे पहला चैप्टर कौन सा था? इंडस, दूसरा वैदिक, तीसरा मगध, गुड, चौथा मौर्य, पांचवा पांचवा छठा। यहां पर एक हमें चेंज दिखने को मिलता है जो हम वैदिक को ही बढ़ाएंगे, वो क्या होंगे? महाजनपद। उत्तर वैदिक का ही पार्ट होंगे ना वो, और उसमें से हम इंपॉर्टेंट मगध जो है शक्ति स्वरूप उतर के आता है उसको हम पढ़ते हैं, क्योंकि उसी का ही राज्य विस्तार होता है। उसी की क्रोनोलॉजी में ये सब चल रहा है। अभी तक मौर्योत्तर काल तक जो भी शक्ति का संतुलन था वो क्या था? मगध था। लेकिन गुप्त काल में शक्ति का संतुलन कन्नौज हो जाएगा, उज्जैन हो जाएगा। अब हम आगे उत्तर प्रदेश में, अभी तक हम थे बिहार में। मौर्य और मौर्योत्तर, मौर्य काल में शुंग वंश, नंद वंश, हर्यक वंश, सबके शक्ति का केंद्र मगध था। और जब हम मौर्योत्तर में आते हैं तो मौर्योत्तर में क्या होता है? सारी शक्तियां, यहाँ पे क्या है? सातवाहन, यहाँ पे क्या है? शक, यहाँ पे क्या है? कुषाण। शक्ति बट जाती है, केंद्र नहीं है। लेकिन गुप्त काल में फिर से उत्तर भारत में एक केंद्र स्थापित होगा, इसलिए हमने तो इसका नाम रख दिया ना गुप्त काल। और फिर आ जाएगा गुप्तोत्तर। इसको नाम क्यों बोला हमने गुप्तोत्तर? क्योंकि इसमें फिर भारत टुकड़ों में बट गया, लेकिन शक्ति का केंद्र रह जाएगा कन्नौज और हर्षवर्धन। लेकिन उनके पैरेलल में भी बहुत सारे राजा होंगे, लेकिन वो पूरे भारत के राजा ना होकर के एक, एक एरिया के राजा होंगे, उत्तर भारत के राजा होंगे। चले आगे। अब यहाँ पे हमने क्या देखा कि यहाँ पे हमने सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक जीवन के साक्ष्य के आधार पर पुष्टि की और उसके आधार पर एक निकला कि नगरीकृत व्यवस्था थी। यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये ग्रामीण व्यवस्था थी, कबीलाई जीवन था। यहाँ में हमने क्या देखा उत्तर वैदिक काल में कि धीरे धीरे कृषि की उत्पत्ति और लोहे की खोज से नगरों की स्थापना हो गई और उसमें सबसे बड़ा नगर कौन निकल के आया? मगध। फिर हमने क्या देखा, हम आगे गए कि मगध में तीन वंशों के बाद मौर्य वंश की स्थापना होती है और पूरे भारत की शक्ति एक ही राज्य में केंद्रित हो जाती है। फिर आता है मौर्यों के पतन के बाद मौर्योत्तर आता है और भारत पर क्या होते हैं? आक्रमण हो रहे हैं। मौर्य में किसके आक्रमण हो रहे हैं?
यूनानी, शक, पहलव और कुषाण के, और उसके साथ साथ भारत बटा हुआ है शुंग शासन में और सातवाहन शासन में। इन्हीं तीन इन्हीं तीन गतिविधियों में हम भारत की चर्चा करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या रहेगा यहाँ पे? एक तो जो आक्रमण हुए हैं वो, दूसरा केंद्रीकृत शासन व्यवस्था बट गई और जब उसके टुकड़े हो गए तो वो, वो कैसी दिखती है, यानी कि शुंग ने कैसी स्थापना स्थापित की, सातवाहनों ने कैसी व्यवस्था स्थापित की। अब आता है फिर से गुप्त काल कि मौर्योत्तर काल के बाद कौन सी ऐसी संगठन है, कौन सी ऐसी शक्ति आई जिसने फिर से भारत को एक सूत्र में बांध लिया। करें आगे बात। गुप्तों के बाद, गुप्तों के बारे में हम दो ही चीज पढ़ते हैं। एक तो पढ़ते हैं सामाजिक जीवन, बहुत बड़ा चेंज आएगा। मौर्योत्तर आ गए थे, वर्ण संकर व्यवस्था आ गई थी और अनटचेबिलिटी बढ़ने लगे थे, अस्पृश्य बढ़ने लगे थे, छुआछूत बढ़ने लगी थी। और वो किसने बनाई? ब्राह्मणों ने। क्योंकि साहित्य किसने लिखा है, स्मृतियां किसने लिखी हैं, पुराण किसने लिखे हैं, तो उसमें वो व्यवस्था लिखी गई। लेकिन हमने यहाँ पे बार बार बात की है कि शूद्र और अस्पृश्य कौन है। एक तो सामाजिक जीवन में बहुत बड़ा चेंज मिलेगा, दूसरा हमारा जो मेंस का भी क्वेश्चन रहता है और सबसे बड़ा फोकस आपका यह रहता है कि हम जो बात करते आते हैं गुप्त काल में को भारत का स्वर्णिम काल क्यों कहा जाता है, क्यों कहते हैं इसको गोल्डन एज, क्यों कहते हैं गोल्डन पीरियड प्राचीन भारत का, क्यों? क्योंकि इस टाइम कला, साहित्य, संस्कृति में बहुत चरम पर थे हम। कालिदास इस टाइम हमें दिखते हैं, भर्तृहरि हमें इस टाइम पर दिखते हैं, अमरकोश हमें इस टाइम पर दिखते हैं और कितने मंदिर इस टाइम में ही बने हुए हैं। और गुप्त काल के बाद का जो एज है गुप्तोत्तर काल, उसको जब हम वर्णन करते हैं तो गुप्तोत्तर काल में जाते हैं हम चोल राज्य में, और चोल राज्य अपने आप में ही वास्तुकला में आज भी वो मंदिर पूरे विश्व में अद्वितीय हैं। तो इस टाइम जो हमारा फोकस रहेगा वो रहेगा सामाजिक व्यवस्था पे, वो रहेगा कला के ऊपर, वो रहेगा धर्म के ऊपर, क्योंकि कला किसके अंदर दिखती है? धर्म में दिखती है कि आपकी जीवन शैली कैसी है वैसी ही कला हो जाएगी। अब दिखेंगी अजंता एलोरा की गुफाएं, अब दिखेंगी बाघ की गुफाएं, तो इन सब चीजों को हमें टच करते हुए जाना। तो गुप्त काल में शक्ति का केंद्र है उत्तरी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र और दक्षिणी क्षेत्र, यानी कि एक केंद्रीय शक्ति नहीं है। मौर्य शासन के बाद मौर्योत्तर काल तक भारत में, मौर्य शासन के बाद भारत में शक्ति संतुलन के लिए कोई केंद्रीय शक्ति नहीं थी। पूरा भारत टुकड़ों में बटा हुआ था और इस कमी को पूरा करने के लिए कुषाणों के सामंत, गुप्त किसके सामंत थे? कुषाणों के सामंत उत्तर प्रदेश और बिहार पर गुप्त साम्राज्य की स्थापना करते हैं। हमने पहले ही बता दिया कि ये सामंत है, हमने कहा कि ये दरबारी हैं, हमने ये नहीं कहा कि अधीन राजा है। सामंत क्या थे? अधीन राजा, छोटे छोटे राजा जिनको उन्होंने कहा कि तुम अपना प्रशासन देखो, टैक्स हमें पे कर दो। गुप्तों का क्षेत्र उत्तर प्रदेश और बिहार दिखता है, लेकिन उनकी सबसे ज्यादा सिक्के और मुद्राएं हमें उत्तर प्रदेश में दिखती हैं। तो इसका मतलब हुआ कि गुप्तों ने कहाँ से शासन किया? उत्तर प्रदेश में। तो अब शक्ति संतुलन कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश है। गुप्तों के समकालीन नागवंश थे और गुप्तों के समकालीन कौन थे? वाकाटक वंश थे। गुप्तों के समकालीन शक थे। क्यों? क्योंकि विक्रमादित्य ने रुद्रसेन द्वितीय की हत्या करके शक शासक को अपने राज्य में मिला लिया था। तो गुप्तों के समकालीन कौन है? शक हैं। और गुप्त किसके शासन, किसके अधीन थे? कुषाणों के अधीन। तो ये भी तो इनके समकालीन हुए। अब हम बात आगे बढ़ाते हैं कि गुप्त कौन थे। जब भी इतिहास में सबसे पहले तो यही बात आएगी ना कि गुप्त कौन थे, कौन है ये गुप्त। हमने कहा कि कुषाणों के सामंत हैं, लेकिन अब बात आती है कि शूद्र हैं, वैश्य हैं, क्षत्रिय हैं, ब्राह्मण हैं, कौन है। तो जायसवाल कहते हैं कि ये शूद्र हैं। एलन अतकेयर रोमिला थापर कहती है कि वैश्य हैं। गौरीशंकर ओझा और आर सी चंद्र कहते हैं, बनर्जी कहते हैं कि ये क्षत्रिय हैं, ठीक है। और हरिश्चंद्र शास्त्री कहते हैं कि ये ब्राह्मण है। इस तरीके से हमें इनके बारे में पता चलता है कि ये कौन है। लेकिन स्मृतियां कहती हैं कि गुप्त नाम वो लगाते थे जो व्यापार करते थे, यानी कि ये कौन हुए? वैश्य। कौन कहती हैं? स्मृतियां। स्मृतियां कौन कौन सी? याज्ञवल्क्य स्मृति है, पराशर स्मृति है, नारद स्मृति है, मनु स्मृति है। स्मृतियां कहती हैं कि गुप्त वो लगाते हैं जो व्यापार करते हैं, गुप्त वो लगाते हैं जो कृषि करते हैं। हमारे सामने इतिहास का एक साक्ष्य हो गया कि गुप्त शायद वैश्य होंगे। और हम ऑथेंटिक साक्ष्य किसको मांगेंगे? स्मृतियों को मानेंगे। सेकंड बात, पूना से हमें एक अभिलेख मिला है, पूना से हमें ताम्रपत्र का एक अभिलेख मिला है और वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की पुत्री प्रभावती का है। उसमें उसने लिखा है कि उसका पिता धारण गोत्र का था और धारण गोत्र, वो कहती है कि मेरा पति वाकाटक नरेश जो है वो विष्णुवृद्धि गोत्र से है और वो ब्राह्मण है। और धारण गोत्र को हम किससे मानते हैं? ब्राह्मण से। पूना के ताम्रपत्र अभिलेख में हमें मिलता है कि ये धारण गोत्र के थे, यानी कि ये ब्राह्मण थे। हमारे पास दो साक्ष्य आ गए। चंद्रगोमिन व्याकरण का लेखक ये कहता है कि ये शूद्र हैं। हमारे पास साक्ष्य हैं, लेकिन हम सबसे ऑथेंटिक साक्ष्य किसको मानते हैं? स्मृति को मानते हैं, जो कहती है कि ये स्मृति को मानते हैं, जो कहती है कि ये वैश्य थे, और ताम्रपत्र वाला कहते हैं कि ब्राह्मण थे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के अभिलेखों में लिखा है कि वो ब्राह्मण था। अब हम इस बात को आगे बढ़ाएं, क्योंकि इतिहास में आप किसने क्या कहा, कहाँ क्या लिखा है, उसके आधार पर ही हम बात करते हैं। निश्चित तौर पे हम एक लाइन में नहीं कह सकते कि ये कौन थे। चलें आगे। हमने गुप्तों के बारे में जाना कि गुप्त कौन थे और गुप्त कहाँ से शासन कर रहे थे। कहाँ से शासन कर रहे थे? उत्तर प्रदेश और बिहार। लेकिन सर्वाधिक क्षेत्र इनके कहाँ मिले हैं? उत्तर प्रदेश में। उसके बाद हमने जाना कि ये इनकी जाति क्या थी, किस वंश से ये संबंधित थे। तो हमारे पास साक्ष्य हैं। आपके पास क्वेश्चन कैसे आएगा? जायसवाल ने क्या कहा, रोमिला थापर ने क्या कहा, स्मृतियां क्या कहती हैं, चंद्रगोमिन क्या कहता है, मैच the column. Clear रहेगा। और पूना ताम्रपत्र अभिलेख में इनको कौन से वंश का बताया है? धारण गोत्र। कर लेंगे। पूना ताम्रपत्र अभिलेख किनका है? विष्णु प्रभावती का है, जो कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की बेटी थी। क्लियर? क्वेश्चन यहाँ पर ऐसे बनेगा। आगे आता है, हम देखेंगे कैसे है इनके इतिहास। मैं लिखती हूं पहले, फिर हम बात को आगे बढ़ाते जाएंगे। उसके बाद समुद्रगुप्त, इसके इसके साक्ष्यों पर भी हमने बात की नहीं है कि इतिहास का साक्ष्य कौन कहते हैं कि गुप्त थे, क्योंकि उनको समेटना मुश्किल होगा। हम पहले इनकी पर्सनालिटी भी बात करेंगे और फिर उनको हम क्रॉस क्वेश्चन करेंगे कि ये इससे संबंधित था। समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के बाद कौन आता है? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। इसको विक्रमादित्य इसने उपाधि दी थी, इसको चंद्रगुप्त द्वितीय ही बोलते हैं। और शकों को हरा के, शकों को हरा के लास्ट शक साम्राज्य का अंत करके इन्होंने अपने आप को शक्रादित्य कहा था, शकारी कहा था और विक्रमादित्य की उपाधि ली थी। और फिर कौन आता है? कुमार गुप्त। फिर कौन आता है? स्कंदगुप्त।
करें आगे। उसके बाद ध्रुवगुप्त भी आता है, लेकिन वो वंशावली में अभी हम बात करेंगे कि वंशावली में हमें कहाँ से कहाँ के राजा मिलते हैं। और रामगुप्त। हमें वंशावलियों में श्रीगुप्त के नाम से संकेत मिलता है कि श्रीगुप्त ने गुप्त राज्य की स्थापना की, ठीक है। और उसके उसके बाद घटोत्कच ने उत्तराधिकारी बना, लेकिन वो बहुत कम समय के लिए। उसके बाद उत्तराधिकारी बनता है रामगुप्त, लेकिन रामगुप्त की हत्या करके चंद्रगुप्त प्रथम गद्दी पर बैठता है। वंशावलियों में कहते हैं कि गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की? श्रीगुप्त ने की। चंद्रगुप्त प्रथम, देवी चंद्रगुप्त कथा में कहते हैं कि रामगुप्त ने एक राजा से हारने के बाद अपनी पति, अपनी पत्नी को उसको दे दिया था। इस बात से चंद्रगुप्त प्रथम को गुस्सा आया और उसने अपने भाई की हत्या करके जो है शासन को हत्या लिया। तो इसके संस्थापक कौन है? श्रीगुप्त है। उसके बाद घटोत्कच आता है, नाम का है। उसके बाद आता है रामगुप्त, और रामगुप्त के शासन के बाद कौन बनता है? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य राजा बनता है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य वास्तविक संस्थापक, जिसने मालवा, बिहार और बंगाल के क्षेत्रों को इसमें मिलाया। क्लियर? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने महाराजाधिराज की उपाधि को धारण किया। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बाद हम चलेंगे यहाँ पे, कौन बनता है? समुद्रगुप्त बनता है। और समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने एक चीज और की थी, विक्रम संवत बनाया था 319 320, जो कि भारतीय कैलेंडर का आधार है। आप कभी देखते हो कैलेंडर में विक्रमी संवत भी लिखा होता है और शक संवत भी लिखा होता है। विक्रमी संवत शक संवत से कितने सालों के बाद का है? 241 साल का गैप है दोनों में। चंद्रगुप्त प्रथम विक्रमी संवत की स्थापना करता है, वास्तविक शक्ति करता है, राज्य का विस्तार करता।